स्वागत है दोस्तों आप सभी को फिर से एक नए वीडियो में। कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करता हूं आप लोग मस्त है, स्वस्थ और अपने पढ़ाई को जबरदस्त तरीके से कर रहे हैं, ठीक है। तो हम लोग पढ़ क्या रहे हैं? हम लोग पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर वन से चैप्टर नंबर एट का मॉडल सेट, ठीक है, जहां हम लोग मॉडल सेट वन को कंप्लीट कर चुके थे। आज हम लोग model set 2 को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अगर आप लोग मॉडल सेट वन नहीं देखे हैं तो जाइए और पहले आप लोग model set 1 देख लीजिए, ठीक है, जहां हम लोग क्या कर रहे हैं, चैप्टर नंबर वन से एट तक कंप्लीट हम लोग क्वेश्चन को कर रहे हैं, ठीक है। मोस्ट important question होने वाला है, ठीक है। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप लोग इस यूट्यूब चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिए हर एक दोस्तों को, ठीक है। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। और मैं बार बार बोल रहा हूँ शेयर करना नहीं भूलिए, ठीक है, आप लोग शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे पहला नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, पहला नंबर क्वेश्चन बोल रहा है to calculate the remainder in C plus plus we have. तो C++ में हम लोग रिमाइंडर का कैलकुलेट करने के लिए मोड फंक्शन का यूज करते हैं। किसका करते हैं? मोड फंक्शन। तो देखिए आप लोगों को ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है, ठीक है, मोड फंक्शन। ये जो सिंबल आप लोग को दिख रहा है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग फंक्शन बोलते हैं। फंक्शन का सिंबल हमारा इस तरह का होता है, ठीक है। तो मोड फंक्शन इसका right answer option number A हो गया, ठीक है। दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या है, सी आउट is an. तो सी आउट क्या होता है, सी आउट हमारा ऑब्जेक्ट होता है। क्या होता है? ऑब्जेक्ट, ठीक है। अगर आप लोग को क्वेश्चन सी आउट के जगह में क्या लिख दे, सीन लिख दे, क्या लिख दे, सीन लिख दे, सीन is an, तो हमारा सीन भी क्या होता है, ऑब्जेक्ट ही होता है, ठीक है। अगर आप लोग को एक साथ लिख दे क्या, सीन और सी आउट, सीन और सी आउट is an, तो सीन और सी आउट भी हमारा एक साथ अगर लिखा रहेगा तो हमारा आंसर क्या होगा, ऑब्जेक्ट ही होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आप लोगों को तीन, मतलब एक क्वेश्चन के बदले आप लोगों को ऑफर में तीन क्वेश्चन और पता चल गया है, ठीक है। यहाँ पे सी आउट है तो सी आउट भी हमारा ऑब्जेक्ट का ही मतलब पार्ट है, सी आउट को हम लोग ऑब्जेक्ट ही बोलते हैं। अगर यहाँ पे सीन रहता तो सीन को भी हम लोग ऑब्जेक्ट ही बोलते हैं, ठीक है। अगर एक साथ आप लोग को क्वेश्चन में दे दे सीन एंड सी आउट तो आप लोग को क्या करना है, ऑब्जेक्ट में ही टिक लगाना है, ठीक है। इसी तरह आप लोग को क्वेश्चन आता है। अगला क्वेश्चन थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, destructor has the same name as the constructor and its precedent by. तो देखिए आप लोग को जो दिख रहा है ऑप्शन नंबर सी में ये सिंबल, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आप लोग इस सिंबल को याद रख लीजिए। फोर नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which of the following types of class allow only one object of it to be क्या क्रिएटेड, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा, सिंगलटन क्लास। देखिए कहां पे दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, सिंगलटन क्लास इसका राइट आंसर, ठीक है, option number C. Five number question बोल रहा है which of the following is correct class of the object cout. तो देखिए जो हमारा सी आउट दिख रहा है ना, ये हमारा क्या है, ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो डायरेक्टली क्वेश्चन यही पूछ रहा है कि कौन सा हेडर फाइल में ये क्या रहता है, ये हमारा सी आउट रहता है। तो देखिए आईओ स्ट्रीम में रहता है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा आईओ स्ट्रीम, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि drive class is known as खाली जगह क्लास। तो ड्राइव क्लास को हम लोग क्या बोलते हैं, सब क्लास बोलते हैं।
अगर हमारा क्लास ड्राइव हो जाता है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, सब क्लास बोलेंगे। मतलब आप लोग गाना गाते हैं ना, उसी तरह आप लोग बोलिए, ठीक है। Drive class is known as sub class, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है, which of the following access accessifier which is default in class definition. तो इसका राइट आंसर जो होगा प्राइवेट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक्सेस एक्सेसिफायर दिया हुआ है, ठीक है, इसीलिए हमारा इसका राइट आंसर क्या हो गया, प्राइवेट हो गया। इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन क्या है कि which of the following is not types of क्या इनहेरिटेंस। तो इनहेरिटेंस का कौन टाइप्स नहीं है, तो देखिए आप लोगों को तीनों क्या है, तीनों हमारा इनहेरिटेंस का ही पार्ट होता है, ठीक है। बट देखिए यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटिव लिखा हुआ है, ये हमारा गलत है, इसका right answer option number C हो गया, इस क्वेश्चन का सही उत्तर, ठीक है, बट ये ऑप्शन गलत है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है which of the following is not the member of class. तो देखिए क्लास का मेंबर कौन नहीं है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड फंक्शन अभी आप लोगों को कहीं भी दिख रहा होगा, कहाँ, ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है क्या, फ्रेंड फंक्शन, ठीक है। तो फ्रेंड फंक्शन हमारा क्लास के मेंबर नहीं होता है, बाकी सारा जो तीनों दिख रहा है ये हमारा क्लास का मेंबर होता है, ठीक है। अगला टेन नंबर क्वेश्चन है which of the following concept provide facility of using one class inside another class. तो ये जो होगा कंपोजिशन कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है कंपोजिशन, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, कंपोजिशन, इसका right answer option number B हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, डिस्ट्रक्चर इज ए, डिस्ट्रक्टर हम लोग किसको बोलते हैं, डिस्ट्रक्टर हम लोग मेंबर फंक्शन को बोलते हैं। तो डिस्ट्रक्टर इज ए क्या होगा, मेंबर फंक्शन, क्या होगा, ऑप्शन नंबर ये मेंबर फंक्शन, ठीक है। अगला question which of the following क्या approach is adapted by, by C plus plus. तो C++ जो है ना वो काम करता है बॉटम टू अप, नीचे से ऊपर की ओर काम करता है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which of the following is an क्या अब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप्स। तो अब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप हम लोग किसको बोलते हैं, क्लास को बोलते हैं, ठीक है। तो क्लास इसका राइट आंसर हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, चौदह number, which of the following can not be friend. तो देखिए ऑब्जेक्ट जो दिख रहा है ये हमारा क्या है, फ्रेंड नहीं है, इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि व्हाट विल बी आउटपुट। देखिए आप लोग को यहाँ पे कुछ दिया हुआ है, क्या कंडीशन दिया हुआ है, आप लोग को इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट वाला क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। जहां हमारा बी बराबर कितना दिया हुआ है, चार दिया हुआ है, आप लोग को आंसर बताना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे बी बराबर चार दिया हुआ है, तो हम लोग क्या करेंगे, पहले इसको देखेंगे, ये क्या दिया हुआ है, हमारा दिया हुआ है <coughs> सॉरी ए, हाँ हमारा दिया हुआ है यहाँ पे प्लस प्लस बी प्लस फिर प्लस प्लस बी दिया हुआ है, ठीक है। मतलब देखिए प्लस प्लस बी फिर प्लस दिया हुआ है, फिर प्लस प्लस बी दिया हुआ है, ठीक है। हम लोग को क्या निकालना है, हम लोग को यहाँ पे वैल्यू क्या दिया हुआ है, बी बराबर हमारा चार दिया हुआ है, ठीक है। तो आप लोग को पहले पता होना चाहिए कि प्रीफिक्स और पोस्ट फिक्स किसको बोलते हैं, ठीक है। तो प्रीफिक्स हम लोग किसको बोलते हैं, जो पहले लगा हुआ रहता है। तो देखिए हमारा यहाँ पे पहले लगा हुआ है, ठीक है। तो ये हमारा क्या आ गया, प्रीफिक्स के अंतर्गत आ गया, ठीक है। तो प्रीफिक्स क्या कहता है, प्रीफिक्स बोलता है कि हम पहले जोड़ लेंगे, ठीक है। और पोस्ट फिक्स क्या बोलता है भाई कि हम बाद में जोड़ेंगे, हम अपने आप में नहीं जोड़ेंगे, ठीक है, हम दूसरे को दे देंगे, ये हम बाद में जोड़ता है, ठीक है। कौन, पोस्ट फिक्स। बट यहाँ पे प्रीफिक्स वाला कंडीशन है, तो हमारा यहाँ पे क्या बी बराबर चार दिया हुआ है, तो हम लोग क्या करेंगे, प्लस प्लस बी का मतलब क्या है, एक जोड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि पहले यहाँ पे प्लस प्लस है तो एक हम क्या करेंगे, पहले जोड़ेंगे, तो हमारा यहाँ पे क्या हो गया, पांच हो गया, मतलब चार था, एक हम इसमें क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे, तो कितना हो गया, पांच हो गया। उसका बाद हमारा प्लस का चिन्ह है तो यहाँ पे प्लस लगा देंगे। उसके बाद देखिए प्लस प्लस बी है, मतलब कि फिर से हम लोग को क्या करना होगा, फिर से हम लोग को बी, बी हमारा कितना निकला है, पांच निकला हुआ है, ठीक है। तो इसमें हम लोग फिर एक को क्या करेंगे, जोड़ देंगे, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे छह हो जाएगा, ठीक है। बट हम आप लोग को जब चैप्टर पढ़ा रहे थे तब आप लोग को ये पता, मतलब उस समय हम आप लोग को बताए हैं कि अगर यहाँ पे क्या जोड़ने पर, मतलब यहाँ प्लस का चिन्ह रहे या फिर मल्टीप्लाई का चिन्ह रहे, ये सब का जब आप लोग को यहाँ पे चिन्ह रहता है तो हमारा जो यहाँ पे लास्ट में जो हमारा वैल्यू आता है ना, वो यहाँ पर भी कट करके क्या हो जाता है, वही हो जाता है, ठीक है। तो हमको क्या करेंगे, छः प्लस छः को यहाँ पे जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग को ऑप्शन नंबर सी में आप लोग को दिख रहा होगा क्या, ट्वेल्व, ठीक है। इसका right answer option number C हो गया। क्लियर हो गया कैसे हो रहा है क्वेश्चन। ऐसा क्वेश्चन एगो फिक्स है तो आप लोग समझ लीजिए कि इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट वाला क्वेश्चन कैसे बनता है, ठीक है। आप लोग को इसी तरह यहाँ पे क्या देगा, ए बराबर यहाँ पे फोर दे देगा, ठीक है। अगर आप लोग को यहाँ पे क्या बोलेगा, प्लस प्लस ए दे देगा, ठीक है, तो आप लोग को यहाँ पे ए बराबर यहाँ पे चार दे देगा, ठीक है। उसी तरह आप लोग को यहाँ पे क्या करना होगा, इसी तरह आप लोग को यहाँ पे बनाना होगा। आप लोग को प्रीफिक्स और पोस्ट फिक्स आप लोग को अच्छे तरीके से समझ लेना होगा, ठीक है। प्रीफिक्स क्या करता है, प्लस प्लस ए रहता है, ये पहले प्लस प्लस लगेगा, और पोस्ट फिक्स क्या करेगा, बाद में प्लस प्लस लगेगा, ठीक है। ये क्या करता है, ये जोड़ लेता है पहले, ये क्या करता है, ये बाद में जोड़ता है, ठीक है। अगर यहाँ पे प्लस प्लस के जगह में अगर यहाँ पे माइनस माइनस हो जाएगा तो, तो हम क्या करेगा, ये पहले घटा लेगा, क्या करेगा, ये पहले घटा लेगा, ये क्या करेगा, ये बाद में घटाएगा, ठीक है। अगर यहाँ प्लस रहे तो हमको जोड़ना होगा, अगर यहाँ पे माइनस रहे तो इसको हमको क्या करना होगा, माइनस करना होगा, ठीक है। इतना कॉन्सेप्ट काफी है आप लोग का क्वेश्चन बनाने के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि in C plus plus every statement end with. तो हम C++ में जब प्रोग्रामिंग करते हैं तो हर लाइन के अंत में हम लोग क्या लगाते हैं, सेमी कॉलन लगाते हैं, ठीक है। इसका right answer option number C हो जाएगा, सेमी कॉलन। ये क्वेश्चन आप लोगों को बार बार रिपीटेड हो रहा है, ठीक है, तो आप लोग ध्यान में रखिए। अगला क्वेश्चन कि C++ program are converted into machine level language which of the help of. तो C++ में हम लोग क्या करते हैं, हाई लेवल लैंग्वेज में हम लोग क्या करते हैं, प्रोग्रामिंग करते हैं, कोडिंग करते हैं, ठीक है। तो हाई लेवल लैंग्वेज मशीन मतलब कंप्यूटर समझता नहीं है, नहीं समझता है तो उसको कन्वर्ट किया जाता है मशीन लेवल लैंग्वेज में, ठीक है। तो किसके, किसके सहायता से उसको क्या करते हैं, कम, कन्वर्ट करते हैं, तो वो हमारा कंपाइलर के सहायता से होता है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कंपाइलर, ठीक है। तो देखिए आप लोगों को वीडियो जो बन रहा है ना वो दस बजे बन रहा है, ठीक है, इसलिए थोड़ा सा मेरा दिमाग भी काम नहीं कर रहा उतना अच्छा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, C plus plus is extension to खाली जगह प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। तो C++ जो बना है ना सी लैंग्वेज से बना है, क्या बना है, सी लैंग्वेज से ही कन्वर्ट होकर के क्या हो गया, C++ हो गया। तो देखिए सी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, मतलब राइट आंसर आप लोगों का सी ही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन बोल रहा है which of the following is not a feature of C plus plus. तो C++ में हमारा कौन फीचर नहीं होता है? देखिए पॉलीमॉर्फिज्म होता है, इनहेरिटेंस होता है, पॉइंटर भी होता है, बट यहाँ पे रिफ्लेक्शन का यहाँ पे फीचर नहीं दिया गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखिए एवरी फंक्शन, फंक्शन का चिन्ह क्या होता है, यही होता है, ठीक है। Every function in C plus plus followed by, आप लोग को यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है तो आप लोग को यहाँ पे छांटना है, ठीक है। तो हम डायरेक्ट आंसर बता देते हैं, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पैरेंथेसिस। इसका राइट आंसर क्या है, पैरेंथेसिस, ठीक है। अगला question, how many types of comment in C plus plus programming. तो आप लोग जब कमेंट पढ़ रहे थे, कमेंट पढ़ रहे थे तो कितना प्रकार के हम कमेंट बताए हैं, दो प्रकार का बताया है, ठीक है। कमेंट दो प्रकार का होता है, इसका right answer option number B हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन 22 number, a word having a special meaning reserve by programming language is an. तो रिजर्व वर्ड कौन होता है, कीवर्ड होता है, ठीक है। पहले से कंप्यूटर में कौन रहता है, कीवर्ड रहता है। इसका right answer option number A हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन सी आउट, देखिए इस तरह का चिन्ह दिया हुआ है ग्रेटर देन इक्वल टू, ये जो यूज होता है ना, ये यूज होता है प्रिंट करने के लिए। किसके लिए करते हैं, प्रिंट करने के लिए। सी आउट करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसको सी आउट किसको बोलते हैं, डिस्प्ले करने के लिए, ठीक है। प्रिंट बोलिए, डिस्प्ले बोलिए, इसी का चिन्ह को हम लोग क्या करते हैं, प्रिंट करते हैं, यहाँ पे डिस्प्ले करते हैं। इसका राइट आंसर यहाँ क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन 24 नंबर क्या बोल रहा है, to identify the types of data and associated operator in handling is known as क्या होगा, ये हो जाएगा डेटा टाइप्स, ठीक है। डेटा टाइप्स का यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, परिभाषा लिखा हुआ है, ठीक है। तो आप लोग याद कर लीजिए ये परिभाषा को, डेटा टाइप्स इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर से पढ़िए क्या लिखा हुआ है, to identify types of data and associated operator operation, ठीक है, of handling is known as क्या होगा, डेटा टाइप्स हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है 25 नंबर की break statement is use in. तो ब्रेक स्टेटमेंट का यूज हम लोग किसके लिए करते हैं, देखिए जो ऑप्शन दिया हुआ है ना तीनों गलत दिया हुआ है, ठीक है, तीनों यहाँ पे गलत है, तो हमारा right answer option number D हो जाएगा, नन ऑफ दीज, ठीक है। अगला क्वेश्चन 26 नंबर कि which one is not types of statement, इनमें से कौन हमारा क्या है स्टेटमेंट का टाइप्स नहीं है। तो देखिए हमारा जो है सिलेक्शन स्टेटमेंट होता है, इटरेशन स्टेटमेंट होता है, जंपिंग स्टेटमेंट भी होता है, बट यहाँ पे हैंडलिंग स्टेटमेंट नहीं होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन 27 नंबर क्या बोल रहा है, destination specified by skip the statement is known as. तो स्किप जो स्टेटमेंट को करता है वो हमारा क्या होता है, वाइल लूप। इसका राइट आंसर क्या होगा, option number D while loop, ठीक है। Question 28 number, variable which is hold in memory address, तो ये हो जाएगा पॉइंटर, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ये पॉइंटर। अगला क्वेश्चन 29 नंबर क्या बोल रहा है, operator that take two operands is is called क्या होगा, ये हो जाएगा बाइनरी ऑपरेटर। क्या होगा, बाइनरी ऑपरेटर, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अगला question the repetition of set statement depending upon a condition test is known as क्या होगा, ये हो जाएगा इटरेशन, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, थर्टी वन नंबर क्वेश्चन, ये स्ट्रक्चर ब्रिंग टुगेदर ये ग्रुप, ये हो जाएगा रिलेशन डेटा टाइप्स। क्या होगा, related data type, relation data type, जो आप लोग ऑप्शन में रहे वो आप लोग को मारना है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा, related data types, option number C. क्या बोल रहा था, ए स्ट्रक्चर ब्रिंग टुगेदर ये ग्रुप, इसका right answer option number C, related data types. अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, थर्टी टू नंबर कि द कीवर्ड या स्ट्रक्चर इज, तो स्ट्रक्चर का कीवर्ड बोल रहा है ना, तो हाँ स्ट्रक्चर का कीवर्ड क्या होता है, स्ट्रक होता है, ठीक है। इसका राइट आंसर कहाँ पे दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, स्ट्रक, ठीक है। स्ट्रक्चर का कीवर्ड क्या होता है, स्ट्रक होता है, ठीक है। स्ट्रक्चर में ही छुपा हुआ है, ठीक है। देखिए इतना सा, ठीक है, स्ट्रक दिख रहा है ना, वही हमारा क्या हो जाएगा, कीवर्ड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन थर्टी थ्री नंबर क्या बोल रहा है, what will be used in terminating ये स्ट्रक्चर। तो टर्मिनेटिंग के लिए हम लोग सेमी कॉलन का यूज करते हैं ना, तो इसका right answer option number B हो जाएगा, semi colon. What is the mandatory pre process directive for C plus plus. तो डायरेक्ट क्वेश्चन यही पूछ रहा है ना, तो कौन हमारा क्या है, जो हेडर, जो हमारा हेडर फाइल दिख रहा है, कौन सही फॉर्मेट में लिखा हुआ है। तो देखिए आप लोग ऑप्शन नंबर ए में ही दिख रहा है क्या, कि hash include iostream dot H होता है, ठीक है। यहाँ पे क्या, हाँ देखिए आप लोग अजीब अजीब सा कुछ यहाँ पे लिख दिया हुआ है, ठीक है। ये हमारा नहीं होता है, हमारा क्या सही सटीक आंसर यहाँ पे क्या है, ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है क्या, hash include iostream dot H. अगला क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन इस सेट का क्या बोल रहा है, थर्टी फाइव नंबर कि which symbol is refer in single line comment. Single line comment का सिंबल क्या होता है, सिंगल लाइन कमेंट का सिंबल इस तरह का होता है, तो ये आप लोगों को ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या बोल रहा था कि सिंगल लाइन कमेंट का, ठीक है, मल्टी लाइन नहीं सिंगल लाइन, तो सिंगल लाइन का ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, ठीक है। तो ये रहा हमारा क्या सेट नंबर टू का ऑल क्वेश्चन। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, हम लोग चैप्टर नंबर वन से चैप्टर नंबर एट का सेट देख रहे हैं ना। तो सेट नंबर वन और सेट नंबर टू हमारा क्या हो गया, समाप्त हो गया, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे सेट नंबर थ्री, ठीक है। तो उसके लिए आप लोग को अगला वीडियो में मिलना होगा। तब तक आप लोगों को क्या करना है, वीडियो को शेयर कर देना, हर एक दोस्तों को शेयर कर देना, हर एक दोस्तों को हमारा वीडियो जाना चाहिए भाई, ठीक है। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को पहले आप लोग लाइक कर दीजिए। आप लोग लाइक ही नहीं करते हैं, वीडियो को देख लेते हैं बट आप लाइक करना ही भूल जाते हैं, ठीक है। इससे क्या होता है, मेरा थोड़ा सा डिमोटिवेशन फील होता है। आप लोग को एक और सजेशन देना चाहता हूँ भाई कि अभी तक जो जो एग्जाम का तैयारी में नहीं जुड़े हैं, आप लोग एग्जाम की तैयारी में जुड़ जाइए भाई। आप लोग को टाइम बहुत ही कम है, ठीक है, आप लोग को बहुत ही ज्यादा टाइम कम है। आप लोग क्या कीजिए, अब एग्जाम की तैयारी में लग जाइए। आप लोग को अब सीखना सिखाना बंद हो गया, अब सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, आप लोग को एग्जाम की तैयारी करना है। आप लोग अगर आप लोग से रटाया जाता है तो आप लोग रट करके भी क्वेश्चन को याद कर लीजिए, ठीक है। अभी ये तो हम क्या कर रहे हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करवा रहे हैं, ठीक है। सब्जेक्टिव क्वेश्चन कैसे करना है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन के आप लोग को क्या करना है, कोई भी सब्जेक्ट हो, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, कुछ भी हो, आप लोगों को क्या करना है, हर एक दिन एक लॉन्ग क्वेश्चन याद करना है, ठीक है। लॉन्ग क्वेश्चन एक याद करना है, चाहे आप लोग को फिजिक्स रहे या फिर रहे केमिस्ट्री या फिर मैथ रहे, कुछ भी रहे, आप लोग को एक क्वेश्चन जरूर करना है, ठीक है। और computer science में क्या करना है, computer science में भी एक एक क्वेश्चन करते जाना है। बाकी तो मैं हूं भाई, ठीक है, computer science में टेंशन नहीं लेना, बिल्कुल नहीं, जितना मैं पढ़ा रहा हूं बस उतना ही आप लोग को क्या करना है, पढ़ना है, ठीक है। अदर्स आप लोग को जितना टाइम बच रहा है ना, आप सीधे केमिस्ट्री और फिजिक्स में दीजिए, ठीक है। कंप्यूटर में ज़्यादा आप लोग को टाइम नहीं देना है, आप लोग को टेंशन नहीं लेना, बहुत ही आसान तरीके से हम लोग को यहाँ पे computer science में समझाया जाएगा और बहुत ही आसान तरीके से नंबर भी आने वाला है, ठीक है। उसके लिए आप लोग को टेंशन नहीं लेना, दिल खुश करके आप लोग क्या कीजिए, शेयर कर दीजिए हर एक दोस्तों को। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय, टेक केयर।